सब्सक्राइब कान आया है कान की सपाई हो चुकी है और बहुत ही जादा कान दर्द हो रहा था यहां पे ड्रक्टिल ने सबसे पहले कान को साप कर दिया था मतलब इतना ज़्यादा मतलब इसमें इंफेक्सन जैसा कुछ हो गया था क्योंकि कान बने गया है कि खुद दिया था उसके बाद उसमने सरसों का तेल डाल लिया थे इतना प्ली याई तो पूछो मत मतलब दर्द भुटांट को रहा था इतनी आई कि प्लीन की आई कि ए थे घूंद को इसके बाद दवा को लिए डालने के लिए कान की थोड़ा सा भाई बनता है आप लोंग के साथ सेहर करना तो काफे ज़्यादा रो रहे थे उस टाइम पे अलाकि गोरी भी चुप करा रहे थे लेकिन जब दर्दी इतना जादा है तो भाई चुप कैसे हुआ जाया जब दर्द होते हैं तो आसो निकलते ही निकलते हैं तो बस आज पैकिंग भी करनी है देखिए कान की सफाई डॉक्टर ने की है काफी जब सारा ना बलर्ड कान से ऐसे आ रहा था क्यूंकि इतने अंदर तक घाव हो गया है कान में कि बहुत ही ज़्यादा मतलब अंदर तक साफ सफाई किये हैं और उसके बाद ये पूरा दिन हम उठ ही नई विस्तर से बस लेटे रहे थोड़ा सा काना माना खाया और उसके बाद जो है घर के जो काम थे सब लोगों ने मिलके निप्टाया गोरी ने गुलू ने उनके पापा ने साम के टाइम थोड़ा ठीक हुए तो हमने सोचा चलो पैकिंग कर लेते हैं क्योंकि अब जान हो या फिर रात को जाना हो तो फिर रास्ते में ठंड भी लग सकती है तो इसलिए हमने सोचा चलो थोड़ा सा कप्डे वपड़े उनी निकाल लिए जाते हैं तो हम पर हस्पेंड ने दिवान खोला है और वही करेंगे क्योंकि मेरे कान में इतना ज़्यादा दर्द हो रहा हैं हलाकि बाकी के सारे खिलों ने दे दी हैं लेकिन दो तीन बहुत अच्छे हों तिक इनको हमने रख लिए हैं तब यह थोड़ी सी आराम है अलाकि कान अभी बहुत चिलख रहा है ते और यह देखिए साम को थोड़ी सी सब्जी कटिंग चॉपिंग कर रहे हैं आली वैगन सब्जी बनाएंगे बोलने से भी कान में दर्थ हो रहा है मतब तभियत में थोड़ी बहुत अराम है कैसे ना बीना बनाए खाय नहीं चलता मेरा होता के लिए तुमेलेटी रहती लेकिन दो बच्चे हैं तो बच्चों को भूख लगेगी और फिर खाना बनाना पुरेगा कि अब ही गोरी उठी थी गोरी ने बर्धन बर्धन धुले हैं बहुतार विस महिं की तो थोड़ी के पर दियू झैणर किते हैं अभी अगर आज रात में अराम होगा तो फिर अपनी पैटिंग में कांटीनियू करें असवार व्लौ सोंग को सब्सक्राइब कर दिशूर्म नहीं करना चाथे थे मतलब हम सुब उपार में में रो रहते हैं तो दो सचा कि आप लोगे सामने हम कहते हैं लेकिन कभी कभी क्या होता है अगर हम चार दीन तीन तीन और नहीं जाते नाya तो कान जो हाल को शाल होता हुटा साइध हम नहीं हुटा सकते अच्छा किया है अचmer एक मेरी होना तो टालते रहते हैं आज चलेंगे हम सभी लेडि़ी SuzanneOS की यादत होती है यह सोचते है ठीक हो जाएगा उसके चक्कर में जो है ठीक नहीं होता बड़ता चला जाता है अज फेस के इदम से उतर चुका है फेस हमारा और यहां पिना मुझे यहां पी छोप लगी जिसके निकसान यहां पर बने रहते हैं तो चलिए आगे जैसा कुछ भी होगा आप लोग के साथ खेयर करेंगे फिला सामने सोचा आप लोगों को बता देते हैं और अपडेट देते हैं वास सब्जी कट करके हमने सब्जी छोप भी थी थी हलाकि हमने बताया था कि खाना नहीं बनाएंगे फिर भी लेकिन धीरे धीरे उटके सब्जी की कटिंग उटिंग की क्योंकि देखिए जब पच्चे जाते हैं घर में तो यह नहीं होता खाना नहीं बनाएंगे क्योंकि बड़े तो हो जाता है बड़े खाएं चाहें नहीं टाइन लेते हैं लेता कि दागे तो सा कान में क्या खुद दिया और इतनी सारी दवा दे दिये थे देखिए कितनी सारी दवाइं दिये हैं चार टैबलेट दिये हैं तो इसमें सुबा भी चार खानी है साम को भी चार खानी है दो पार में एक खानी है तो सारी दवाएं पहले जो पांडे जी बता रहे हैं क्या क् खाना है उसके बाद पैकिंग साइकिंग हो चुकी है थोड़ी बहुत जो भी हुआ है सब लोग तयार हो चुके हैं ज्यादा सूटिंग उटिंग पर ध्यान नहीं था बस यह था कि फटा-फट से सारे काम हो जाएं बच्चे रेडी हो चुके हैं और बाकी सभी हम भी जाना होता है इसके बात आठो क। जाना है यहार जाना है यादा वीडियो ओछित करो लिए नहीं मेरे मन NG में लगा है लूट है जाए भी बनाया है अप लोग के सबस्के तेला है विंसजया ह्ने पापा सब बैट चुके हैं गोलो भी खुट हैं खुट हैं हम तो खुट हैं यह लेगा और तीधा यह बस आपको फजाबाद में आपको फजाबाद से बस बदलनी होती है उसके बाद आपको चुंतानपुर प्रताब गढ़ मतलब की जाना चाहेंगे उए गोरफपूर के जूंड चिडिया घर हमने बस में बैटे बैटे घे आभी तक हम गए नहीं है गोरफपूर में जो चिडिया घर बना हुआ है कभी गए नही है लेकिन आज बाहर बाहर से देखा बहुत ही सिंदर था हम् Double को दिखा देते हैं ये बहुत पान मैं और बहुत सारे सिंहाडे ताल में जेता है दिखेें, Gorepad में ज़से बहुत बढ़ा ताल ताल है और बगल उसे ताल की कमी है सब बाई-पास वाले बहुत कमी आते हैं अंदर अंदर से लेकिन इस बार पता नहीं किस कारड़ से बस को गुमा दिये गए ते दूसरे रास्ते से इधर तारा मंदल की साइट से हम लोग आए हैं तो बस इसी तरीके से था हमारा सफर थोड़ छोटा मोटा जो आप लोग के साथ सेर कर रहे हैं आज और अब हम थोड़ी देर में अजुद्या पहुच जाएंगे अजुद्या का भी सी थोड़ा सा सूट किया था साम की छट साथ देखिये मतलब साम हो गए थी सायद चार साढ़े चार बज गए होंगे अजुद्या यह बाइपास से आए हैं अंदर अंदर से नहीं आए हैं अंदर अंदर से आए होते तो आप लोग को और भी सुन्दर देखने को मिलता लेकिन जो भी था मूट की आप लोग के यह सारे वहां गोरुखपूर में भी लग गए हैं किनारे किनारे जो सब कूदते उत्ते थे उसकी वज़ा से किनारे किनारे जैसे लोहे का लग चुका है पहले गोरुखपूर में भी नहीं लगा था वहां लेकिन अभी यहां लग चुका है तो बस यह सुल्तानपूर का स टाटा बाई बाई करते हैं माऊसीक बहते हैं डढई उलाट多 जो कहाइस है में भाई अदूले सभाए अधर कव नसेडैए सब्सक्राइज करते हैं सारा दिनático अब यहाँ से टेंपू पकलेंगे जलेंगे माऊसी के घर और अभी पांडे ही नहीं लेने गए है, तो आप दोंगों के बाते हैं, फिर्म दोग मिनट जोड़ी सी पैदल यहां पर भी चलना होता है, उतरने के बाद उसके बाद आए तो फिर कुछ वीडियो सूटी नहीं हुआ, मतलब बस ठाना पीना हुआ, सबसो गए, दवा हुआ, खाई हो, देखिया, आँच तो ऐसे लग रहा है, जैसे बहुत दोर से यात्रा करके आए है थकी तकी सी अभी सुबा के साथ बज रहे हैं, और हम सब इस तर में दुपके हुए हैं, हलांकि गोरकपूर में चार बज़े ही उठना हो जाता है, एक बार उठे भी थे, फिर से लेट गए, सब को देखा सब को ए थे, तो हम भी अपना चुप चाप लेट गए, तो अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाई, सुब प्रभाद!